Hey Hello Everyone, Welcome back to my YouTube Channel, Study with Erica So Guys, Today we will start part 5 of chapter number 5, that is Lines and Angles इसमें आज हम Exercise 5.1 के next 2 questions, question number 6 and 7 इस वीडियो में cover up करेंगे So जल जिसे start करते हैं, open your books with question number 6 and also make sure to subscribe to the channel So देखो, आपका question है in the given figure, आपको यहाँ पे एक figure दी गई है, diagram दी गई है Angle 1 and Angle 2 are supplement, so यह already दे रखे हैं कि 1 and 2 supplement है Which means Angle 1 plus Angle 2 is equal to 180 degree, because it is given that both are supplement Now, if Angle 1 is decreased, what change should take place in Angle 2? That both the angles still remain supplement, तो पूछ रहे हैं कि अगर हम Angle 2 को decrease कर दे, कम कर दे Suppose करो हम यह example ले लेते हैं कि जो मैरा Angle 1 है, वो 120 degree का है हम just example ले रहे हैं, अगर कहते हैं, इसको हम decrease कर दे, decrease मतलब कम कर दे अगर मैं यह Angle इस तरह ऐसे कर दो, 120 की जगा 90 का कर दे हम, तो क्या कहते हैं, अगल 2 में कोई फरक पड़ेगा So yes, Angle 2 को यह वाली जगा कवर करने पड़ेगी तांकि वो supplement बने हैं न, देखो पहले यह Diagram इस तरह ऐसे हैं अगर हम इस Diagram को इस तरह ऐसे कर दे, कि जो Angle 1 है उसको छोटा कर दे, यह Angle 1 था, यह Angle 1 है इसको छोटा कर दे, तो वो कहते है 2 पे कोई फरक पड़ेगा So yes, पड़ेगा, जो Angle 2 है वो भी increase हो जाएगा, क्योंकि उन दोनों का sum क्या है, supplement So हम यहां क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, we have to note down that, if Angle 1 decreased, then Angle 2 must be increased, तो Angle 2 को क्या होना पड़ेगा? Increase करना पड़ेगा, कितना increase करना पड़ेगा? Just wait a minute, okay, increased by same value, जितनी value से Angle 1 को decrease करेंगे, उतनी ही value से Angle 2 को increase करना पड़ेगा So that, Angle 1 plus Angle 2 is equal to 180, ताकि उनका sum तब भी 180 रहे, और यहां पर आपके case लिख सकते हो, जैसे for example, Angle 1 is equal to 120, So Angle 2 is equal to 60, क्योंकि इन दोनों का sum क्या बन रहा है? 180, अगर हम Angle 1 को decrease कर देते हैं, 100 पे, हमने कितने का decrease किया? 20 का, So यहां पर हमें 20 का increase करना पड़ेगा, तब भी इनका sum क्या बनेगा? 180 बनेगा, चीक है? So same value से हमें उसको increase करना पड़ेगा, जितनी value से जो Angle 1 हो, decrease होगा, चीक है? So this was your question number 6, let's come to the next question, our question number 7, यहां से सुनना, can 2 Angles be supplement if both of them are acute, वो कहते हैं, क्या अगर दोनों Angle acute है, acute Angle क्या होता है? which is less than 90 degree, मतलब 90 degree से छोटे वाली, यह होता है हमारा 90 degree का Angle, इससे छोटे वाले सारे क्या होते हैं? हमारे acute होते हैं, चीक है? वो पूछ रहे हैं, क्यते हैं, दो acute Angle, क्या 180 बना सकते हैं? बना के देखो, एक acute ले लिया और दूसरा acute ले लिया, no, यह दो supplement नहीं बनाएंगे क्यों, क्योंकि वो 90 से कम है, यह हम example ले ले लेते हैं, देखो, मैं acute जादा से जादा क्या ले सकते हूं? 89 degree ले सकते हूं, क् 89 प्लस 89 क्या 180 बन सकता है, 99's are 18, 16 and 178, so this is not a supplement, 90 हम ले ले नहीं सकते हैं, क्योंकि 90 acute Angle होता ही नहीं, acute Angle होता है, 90 से छोटा है, so 90 से छोटे दो Angles का सम कभी 180 नहीं बनेगा, so यहां पर अंसर क्या आएगा, no, next one is obtuse, अब obtuse क्या होते हैं, जी more than 90, जो 90 से बड़े हो, more than 90 degree, so 90 से बड़े एक तो जैसे यह हो गया, ठीक है, और दूसरा Angle मैंने ले लिया यह, क्या इन दोनों का सम कहते हैं, 181 सकता है, यह भी example लेके देख लेते हैं, हम यहां ले लेते हैं, 110, प्लस 110, यह क्या बन गया, 220, यह तो 180 से जादा हो गया, और supplement क्या होता है, 180, और क this will again, 182, यह भी 180 के equal नहीं बनता, 90 तो हम ले ही नहीं सकते हैं, क्यूंकि 90 obtuse नहीं होता, so हम क्या है सकते हैं, कि अगर 2 obtuse हैं, तब भी जो हमारा Angle है, वो, no, sorry, supplement नहीं बन सकता, ठीक है, so इसका भी अंसर क्या आएगा, no, क्यूंकि यहां पे आप example दे देना, acute की, because 89 सबस से छोटा क्या है, 91 और इसका भी नहीं बनता, next है, right, right क्या है, 90 degree, so 90 प्लस 90 तो 180 बन सकता है, it means supplement बन सकता है, so only right का answer क्या आएगा, yes आएगा, दोनों acute हैं, तब भी supplement नहीं होंगे, दोनों obtuse हैं, तब भी supplement नहीं होंगे, और आप साप में reason भी provide कर सकते, okay, so this was your question number 7, let's come to the next question, okay, this was for today's class, इस दोनों कोशन में आपको कुई दाउप हो, you can ask in the comment section, कल हम करेंगे, यसी exercise के next two questions, question number 8 and 9, till then take care and bye